हालो नमस्ते सर क्या शुब नाम आपका? सबाव मत बोल रहा हूं सर नवयूगा इंजिनिरिंग कमपनी लिमिटेट से सर देखें मैं मैं मेरा टेलिफोन जो है उस स्पिकर पे रखा है ताकि मेरे साथ जो लोग बैटे हैं वे भी आपकी बाते सुनना चाहेंगे सबसे पहले तो मैं सभी आपके और आपके सभी साथियों को बढ़ाई देता हूं एक सुखरूप हम इतने संकट के बाद भी निकल पाएं और मेरे लिए तो बहुत ही खुशी की बात है मैं शब्दों में वरणन भी नहीं कर सकता हूं कि वरना कुछ भी बुरा हो जाता तो साथ मन को इतनी कैसे समाल पाते कहना कठीन था तिकि ये केदारनाथ बाबा की बद्रिनाथ बगवान की उक्रुपा रही कि हम सब स्वपकुशल आप लोग आए हैं और 16-17 दिन समय कम नहीं होता है आप लोग ने बहुत बड़ी हिम्बत दिखाई बहुत बड़ी हिम्बत दिखाई और एक दुसरे का होसला बनाए रखा ये सबसी बड़ी बात है क्योंकि ऐसे समय येने रेलवे के डिबे में भी साथ साथ चलते हैं तो कभी तो तू तू मैं में हो जाती है लेकिन उसके बावजूद भी आपने इंसारा धैरे रखा मैं लगातार जानकरिया लेते रहता था मुख्यमंत्री जीसे भी लगातार संपर्म में रहता था मेरे पी-मों के वेफसर वहां करके बैठे थे तो जानकरिया रहती थी लेकिन चिंता तो कम होती नहीं है जानकरियों से तो समाधान तो होता नहीं है लेकिन मैं सच मुझ में आपके माध्यम से वहां जितने भी हमारे स्रमिक साथी निकल करके आए है सबको और उनके परिवार का पुन्य भी काम आया है ताकि इस संकर की घड़ी से बाहर निकल करके आए है आप कुछ करना चाहेंगे जी सर मैं कुछ करना चाहूंगा सर महां बताईए मैं का रहा हूं कि सर हम लोग आज का दिन लेके सर बने आपारा दिन तक अननने हम लोग सर भशा थे, सर करें हम लोग को एक दिन में कुछ इसा कमजोरी हरी थे हरी है या कुछ ऐसा घबराहाट हो रहा है ऐसा कुछ निवाद कि सर हमनों लोग फोटीवन मेंबर्स थे शर रात में खाने के बाद में जेतने भी हमारे आजमी थे सब को मैं बोलता था कि चलो एक बार तढ़ते हैं मतलब टनल का जो हमारा लेंद्ध है सर धाइए किलो मीटर हो गया सर उसमें हम लोग टालते थे सर और मॉर्णिंग का जब समय होता था तो हम अपने बंदों से बोलते थे कि देखिए हम लोग खा रहे हैं और तो हम लोग कुछ काम है नहीं अंदर में तो थोड़ा योगा से सुप्रियादा करेंगे सर उत्राखंड सरकार की सर जिसने हमारे साथ एतना अचिया सर और हमारे मानीय मुख्र मंतरी धामी नहीं हम से व्लगे लिए के साथ उन्होंने भी हम लोग तह दिल से सुप्रियादा किया और अम लोग गले लगाया इस बार तो भी के सिंग भी पुरा समय वहां रहे और वे भी बिलकुल डिसिप्लिण जैसे उनकी जो सोल्जेर वाली ट्रेनिंग है नहीं वह पूरी ट्रेनिंग इस बार उन्हो साथ के साथर जह बात करेंगे साथ नमस्ते नमस्कार नमस्कार गबर सिंग जैहिन देखो गबर सिंग मैं मैं तुम्हें तो विशेर सुर्थे बढ़ाई देता हूँ क्योंकि मुझे डेली रिपोर्ट हमारे मुक्मेंदी जी बताते थे कि आप दोनों ने जो लिडर्सिप दी और जो टीम स्प्रिट दिखाया मुझे तो लगता है शायद कभी किसी उनिवर्सिटी को एक केस्ट्रेडिक ताहर करना पड़ेगा कि गबर सिंग नेगी गाउं का वेक्ति उसमें वो कौन सी लिडर्सिप क्वालिटी है कि इसे संकट के समय में भी पूरी टीम को समाला और आप तो लोकल होने के कारण आप बहुत आसानी से चीज़े समझा भी पा रहे थे तो मैं आपके तरब से सुनना चाहूंगा गबर बहुत बहुत ज़न्यवाद सर थैंक्यू सर आप लोगों का आप लोगों का आसी बात था सर आप लोगोंने हमारा हुसला बढाऊ सरह हमारी मान्यव你在 मुख्य मंत्री खसकर श्रीं धामीश साब हमसे वार और बात करते हैं जो वह года हमसे अमारी कंट्रें चुन लगी बिए तिन लगए उनके साथ में अगदम दिल लगे रहें लेशान में हमारी स्टेट गवर्मेंट भी हमार साथ में हमारी पुरी बराबर बनी देए हमारी अंडियार्ट की टीम उन्होंने बराबर हमारे हुस्दा पढ़ांगे रखा सब उन्हों तक पर डे नोगी विल्टेंट शर्ट यह आप जैसे हमारे देश के परदानबंदिनें आप जो है जब बहार से हमारे देश के अधर कंडिशितें आप लोग खीचके आद इंसान को बचा की ला सकते हैं तो हम तो अपने घर में थे इसनिए हमें कोई दिक्कत नहीं पर भगवान बहुत दोस्तों के बहुत बढनी डीशाry ४र थिन्हों के इस मुस्किल की Springs आराम से नहीं है ॉर हमारी हमें आपने बहुत समाला लेकिन मैं सबसे एक और बात भी कहना चाहूंगा आपको शाज अंदर अंदाज नहीं होगा आपके परिवार के सब लोग बहुत दुखी थे पुरा देश 140 करोड देश के लोगों को चिंता थी और सुबह साम जो भी मिलता था तो मुझे यही पूता था कि मोदी जी क्या खबर है यह कब निकलेंगे क्या होगा सामन्य नागरिक भी मिले से ही सवाल पहले पूछता था और लेकिन मैंने देखा कि आपके सब परिवार जनों ने सामन्य दुख से मैंने देखा है कि जब भी ऐसे संकर राता है तो परिवार के लोग बहुत ही गुसा करते हैं परिवार के लोग बहुत ही और चिंता और अब पैसे कोई थे जिसको पहले कभी कोई मुसीबत जेलनी पड़ी हो काम करते करते वैसे अंदर कोई थे जिसके कोई अनुभाव काम में आये हो आपके अर्थ कोई काया था भुगबाद से उसमें हम थोड़ावन फशे वेते हैं लेकिन ऐसे करनल के दर नी परिते हैं और यहाँ पे मेरे बड़े भाईशावाई सर मेरे भाईशा वो भी लगाता है तब से हमारे साद्वे में बाहर चे उन्होंने हमारा बहुत होसला बलंद किया सब्सक्राइब लेकिन तुरन डॉक्टरों ने बताया कि इन लोगों की तब्वेश इतनी बढ़िया है यह लोग इतनी मस्ती से अंदर रहे हैं और इतनी हिम्मत है कि फिर मेडिकली तो कोई प्राब्लेम ही नहीं है तो मैंने का फिर ठीक है मैं रात कोई बात कर लेता हूं सबसे नमस्कार सर नमस्ते जी जी सर मैं अखिलेश बोल रहा हूं सर अखिलेश कहां से हो मिर्जापुर से हूं मिर्जापुर से हैं चलिए मैं भी उपी वाला हूं जी सर अच्छा बताईए खिलेश जी सर आपको क्या कहना है बताईए पुस्कर सिंग धामिंग जो भी थे सर अब बराबर हाल चाल लेते रहते थे सर हम लोग को हसला हम लोग का सर बुलंद रहता था बाकी अंदर में सर कोई खाने पीने की सर कोई कमी नहीं रहती थी बाकी सर SDR UP, NDR UP और हमारे कंपणी वाले सर दिन रात लगे रहुए थे न सर तो उनकों को सर मैं तहे दिल से सुक्रियादा करता हूँ कि हम लोग को सर सेफ निकाले और हम लोग जिस तरह से निकले हैं सर हम लोग को सबसे ज़्यादा खुसी है सर यदा भी सर बाहर वालों को खुसी है सर और हम भी सर दिन रात महिनत किये हुए है सर तो सारी दुनिया को चिंता होती है कोई सी भी ऐसे घटने में तो सारा हिंदुस्तान आपके साथ था और आप लोगों ने हैं लेकिन अंदर आपको दिन रात का दो पता चलता नहीं होगा जब तक वह छेद नहीं हुआ भागि से उसके बाद company वालों ने संट हम लोगा को सर मुबाइल वागरा चारजर वगरा हम लोग का प्रोवाइड करवा दिये तो अच्छा सर फिल होने लगा फिर टाइम वगरा का पता चलता था फिर हम लोग सथ रखी रहा भाद मन हम लोग का हलका होता सरा कि गवराट वगराट किसी को हुगा नहीं सर्फ किसी को प्राब्लम नहीं सर्फ फोटी एक मेंबर जो है ना सर्फ टोटल सेफ हैं सर्फ अखिरेंश निकलने के बाद परिवार से बात हुई किया सरे से नमस्कार सर्त मैं संनु crime साफ उल रहें सरो कमार जी बताईये कहां से हैं आप मैं से शुर बिहार से ए ने में चयाँ से सियां मिल्का इतल चपा हैं यह इंद खने वाध और जि多ब सब्सक्राइब ने लेकिस हमें से आपट ह्में पर इनरे समय हमारे लसे कर लेकियान आप फिर भी भाई ये बहुत चिंता का समय था, आप लोगों ने अच्छा आपने आपको समाला, और क्योंकि ये बहुत पतानी कुछ बुरा हो जाता तो पतानी हम तो क्या कर सकते थे, याने अंदर इतनी चिंता होती थी सबको, पूरे देश में चिंता होती थी, लेकिन आप लो तो आएगा सबको खासकर हमारे पुशकर सिंग धामी जो हमारे इस उत्राखंड सरगार के मुख्य मंत्री हैं सर उनका तहट दिल से हम सब धन्यवाद करते हैं कि इस मुश्किल की घड़ी में सारे उत्राखंड के लोग, सारे देश हमारे साथ खड़ाता सर देखे आपके परिवार के तपस्या भी काम में आई हैं परमात्मा के आशिरवाद भी काम में आये हैं और 140 करोर देश वास्यों की दुवा भी काम में आई हैं और कुल मिला करके सब इस संकर से निकल करके भार आये हैं तो मेरी आप सब को बहुत सुपकामना हैं मैंने मुख्यमेंत्री जी को कहा है कि आगे अगर आप गर ना जाना चाहते हैं कोई ववस्ता करनी है क्योंकि मैं मेडिकल चेक अप पहले चाहता था क्योंकि कोई तकलिब नहों लेकिन अब मुझे डॉक्टर ने बताया कि साब बहुत सभी 41 के 41 लोग तबियत उनके सक अच् को भी मेरी तरब साब करके हमत के साथ आगे म बढ़ते रहें और आप भी देश के के लिए प्रेणा बंते रहें यही एकमेरी हमीशा प्रास्ता रहेगी और कभी मिल्ले का मुका मिलेगा तो जुरूव याद करूँगा, लेकिन मैं तो आज, वैसे मुझे आज इतना अब लोग इतने दिनों के बारा इतना समय अपका लेना नहीं चाहिए था, लेकिन मैं अपने उमन को रोक नहीं पाए, इसलिए मैं सोचा भले थोड़ी रात देर हो गई है लेकिन मैं आपसे बात करूँ क्योंकि मैं मेडिकल चेक अप के पहले बात करना नहीं चाहता था और मैं कल तक इंतजार नहीं कर सकता था तो मैंने सोचा चलो रात कोई बात करना आपसे जाहिन बही आपकी जो नारे है न देश सुनकर का आज बहुत ही प्रभावित हो जाएगा बहुत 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 सुक्वावना है थैंक यू